जय शंकर, आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel Gurukul the ocean of knowledge में। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए, वीडियो को लाइक एंड वीडियो पे कमेंट्स करने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। <clears throat> आज मैं आप सबको एक विषय बताने, एक विषय पर चर्चा करने जा रहा हूँ। एक विषय के बारे में आपको बताने जा रहा हूँ। जो विषय है, हर किसी का दिमाग में पहला क्वेश्चन यही आता है कि जब वो आध्यात्म में आते हैं तो कि साधना कैसे करें, ठीक है, ये पहला क्वेश्चन होता है। तो पहली बात है साधना कैसे करें, इसको अगर मैं समझाने जाऊं तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, लेकिन कुछ आवश्यक बातें मैं आपको बताना चाहता हूँ। पहली बात तो यह है कि आध्यात्म में आप नहीं आते हैं, आध्यात्म में आपको बुलाया जाता है। ये बुलाया जाता है आपके जो पूर्वजन्म को इष्ट होते हैं, पूर्वजन्म के गुरु होते हैं, आपके कुल देवा देवी होते हैं, ये सब आध्यात्म में आपको बुला बुलाते हैं। और पहली बात तो यह है, जो कोई भी इंसान आध्यात्म में आया है उसको <clears throat> ज़रूर पता होगा कि आध्यात्म में पहले कोई इंसान ऐसे नहीं आता है, उसका ज़िंदगी में बहुत सारे परिवर्तन होता है तभी जाके आध्यात्म में आता है। ऐसे मंदिर जाना, पूजा करना, धूप बत्ती करना, आरती उतारना, ये सब उपासना है। लेकिन मंत्र साधना जब आप आज करते हैं, कोई साधना क्षेत्र में आप उतरते हैं, तो उससे पहले आपकी ज़िंदगी में ज़रूर ही कोई उतार चढ़ाव हुआ होगा, कोई आपको चीज़ से प्रेरित हुए होंगे, या किसी ना किसी कोई घटना आपकी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस रखता होगा, तभी जाके आप आध्यात्म में आए होंगे। नहीं तो आप कभी भी आध्यात्म में ऐसे सहज से नहीं आते। देखिए, सहज रास्ता सभी को पसंद है। सुबह चार बजे कोई भी उठना नहीं चाहता है, लेकिन जो साधना करेगा सुबह चार बजे उठ के मंत्र जाप करेगा। रात डेढ़ दो बजे तक कोई ऐसे बैठना नहीं चाहेगा। हाँ, सो सो सकता है, यूट्यूब चला सकता है, मोबाइल देख सकता है, गाना सुन सकता है, लेकिन मंत्र जाप कोई नहीं करेगा। चाहे वो Navarn mantra हो, चाहे सिद्ध कुंजी का मंत्र हो, या महादेव का मंत्र हो, या कोई भी अपने देवा देवी इष्ट कुल देवा देवी किसी का भी मंत्र हो, तो वो कोई भी साधना क्षेत्र में ऐसा कोई बहुत इजीली कोई नहीं आता है। कोई आता है तो उसका ज़िंदगी में बहुत सारे परिवर्तन होता है। कभी मेरे बारे में भी बता होगा एक दिन कि मैं इस लाइन में कैसा है, लेकिन बहुत दूर है वो बताने में। तो आप साधना कैसे करें? साधना करने का जो है उसको करने का तरीका क्या है। पहले आप साधना करने से पहले आपके अंदर भक्ति लाए। पहला चीज़ है आपके अंदर भक्ति आना चाहिए। भक्ति जब आएगा, आप धीरे धीरे आपके अंदर वो सारे तत्व आ जाएंगे जिसको आप प्राप्त करना चाहते हैं। अगर आप में भक्ति नहीं होगा तो वो आप कभी भी प्राप्त नहीं कर पाएंगे। तो जिस देवा देवी को साधना आप करना चाहते हैं, जिस देवा देवी को आप साधना करना चाहते हैं, तो उसके लिए आप पहले उनका भक्ति कीजिए। चाहे वो हनुमान जी महाराज हैं, माता काली हैं, भैरव हैं, शिव बाबा है, भैरव जी हैं, कोई भी हैं, उनका पहले आप भक्ति कीजिए, पूजा कीजिए। तो पूजा में आप उनका स्तुति पाठ कीजिए। स्तुति पाठ करने के बाद आप उनको जो है उनका मन जो है नाम नाम बलि जाप कर सकते हैं। जैसे अष्टोत्तर सतनाम होता है, द्वादश नाम होता है, बहुत सारे होता है, तो आप उस नाम बलि को आप जाप जाप कर सकते हैं। तो उसमें क्या होगा, आपके अंदर धीरे धीरे भक्ति आएगा। देखिए, भगवान को बहुत बहुत भगवान बहुत धर्म संकट में आ जाते हैं अगर कोई इंसान उनको भक्ति मांग लेता है। क्योंकि अगर आप गाड़ी मांगोगे वो दे देंगे, बंगला मांगोगे दे देंगे, आप अपना परिवार का खुशी चाहोगे दे देंगे। लेकिन अगर आप उनको ये मांग लेते हैं कि मुझे भक्ति चाहिए, तो उनको बहुत परीक्षा लेना होता है और उनको थोड़ा सोच के देना पड़ता है। क्योंकि भक्ति ऐसा चीज़ है कि वो खुद ही बंध जाते हैं आपके साथ, आपको कुछ सोचना ही नहीं है आगे क्या होगा आपके जीवन में। हम हमेशा, हालांकि कोई भी इंसान किसी देवा देवी को सिद्ध कर, कर नहीं पाता है। लोग बोलते हैं कि हमें इनका सिद्धि है, उनका सिद्धि है, लेकिन उनका कृपा मात्र मिलता है और उनका ऊर्जा पुंज का जो है, उनका ऊर्जा पिंड का, उस एनर्जी का जो ऊर्जा उनसे आ रहा है, उसी एनर्जी का सिद्धि होता है। आप क्या समझते हैं कि कोई पॉसिबल है क्या जिनके साथ चौसठ जगनी बावन वीर चलते हैं, वो दुर्गा माता जो भी है, उनके साथ जो भी चलते हैं, उनके सारे देवा देवी महादेव, क्या उनको सिद्ध करना इतना इजी है क्या? कोई ये हो सकता है जो कि जो कालिदास जी हैं अलग बात है, वो माता की स्वरूप, लेकिन आप सिद्धि करेंगे भी तो माता की स्वरूप में कर पाएंगे। अगर कोई देवी को अगर कोई बोलेगा कि मैं दुर्गा देवी को सिद्ध किया हूँ, वो एकदम आ, क्या बताऊँ उस बारे में अगर बोलूँगा तो लोग बोलेंगे हाँ हमें सिद्ध है, आप कैसे बोल सकते हो। सिद्ध होता है, ऐसा नहीं है, लेकिन वो माँ के स्वरूप में ही सिद्ध होते हैं। आप कितने भी बड़े साधक को पूछ लो, अगर वो सच्चा साधक है ना, तो पहले वो कभी देवी काली को किसी बोले कि मैंने माँ को सिद्ध किया है, वो क्यों बोलता है? कभी ये नहीं बोले कि मैं काली माता को सिद्ध किया है, वो कभी नहीं बोले, क्योंकि उसको पता है कि माँ को सिद्ध करने में उसको कितना परीक्षा देना पड़ा है। माँ है फिर भी परीक्षा लेंगी, क्योंकि एक भक्ति मांग लेता है, कोई सिद्धि जब करता है ना, भक्ति मांग लेता है। जो आप साधना करते हो एक चीज़ के लिए, जो साधक जो साधक नहीं है, साध देखिए साधक हो के साधना करना और जो साधक नहीं है साधना करना, ये दोनों अलग है। जो साधक नहीं है वो कैसा साधना करेगा? जैसे हम आप किसी को मंत्र देते हैं, उसी मंत्र का जाप करेगा और उसका मनोकामना कुछ बोलेगा कि माँ मेरे ये ये, ये प्रॉब्लम है, नौकरी नहीं है, घर में क्लेश है, अशांति है, दुखी हूँ, तबीयत खराब है, ऐसा है कि जॉब नहीं मिल रहा है, उसी के हिसाब से करेगा। माँ उसको ज़रूर दे देंगी, माँ हो या शिव बाबा हो, कोई भी देवा देवी दे देंगे। लेकिन वो अगर भक्ति मांग लेता है तो वो साधक बन जाता है। बोलने मात्र से उसका साधना, उसका सा, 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 साधना शुरू हो जाता है, ठीक है। तो इसको इसीलिए आप जब भक्ति मांगते हैं ना, बहुत बड़ी चीज़ है। इसलिए आप साधना कैसे करें? साधना करने के लिए पहले आपको मेरी बात सुन लीजिए ध्यान से। पहले आप साधना क्षेत्र में जो भक्ति पाना चाहते हैं, जो सिद्ध करना चाहते हैं, कोई भी मंत्र को या जो कोई भी ऊर्जा को, जो भी है उनको सिद्ध करना चाहते हैं, देवी की कृपा पाना चाहते हैं, भक्ति पाना चाहते हैं, पहले साधना से आने से पहले आप योग अभ्यास थोड़ा कीजिए, प्राणायाम कीजिए, थोड़ा मेडिटेशन में एक दो महीना दीजिए। उसके बाद फिर से एक महीना, देखिए थोड़ा टाइम लगता है, रातों रात ऐसा नहीं है जी। जो लोग भी आज इतना कैपेबल हैं, जिनको आप लोग देख रहे हैं, जिनको आप लोग सुन रहे हैं, वो बहुत मेहनत किए हैं, तभी जाके उनको मिला है ये सारे साधना में सिद्धि, सारे जो भी मिला है, ठीक है। तो सिद्ध तो इसलिए आप पहले थोड़ा भक्ति भाव से अपना प्रार्थना कीजिए, पूजा कीजिए, उपासना कीजिए, योगा प्राणायाम मेडिटेशन कीजिए, और फिर उसके बाद दो तीन महीना कम से कम आप पाँच छः महीना आप पहले भक्ति में दीजिए, उनको उपासना कीजिए। बाद में माँ को बस या हनुमान जी को हो या शिव बाबा को, सभी को बोलना कि मैं साधना कर रहा हूँ और मुझे आपकी कृपा चाहिए, भक्ति चाहिए। बस इतने बोलने के बाद आपका साधना शुरू हो जाता है और आप साधना में आगे बढ़ सकते हैं। इसलिए साधना कैसे करने का मत ये है कि आप साधना जो है कि पहले साधना करने से पहले आप खुद को संभाल लीजिए, अपने मन को कंट्रोल कीजिए। और मन विचलित हो रहा है तो इसको आप एक ही पा सकते हैं, meditation. Without meditation, without yoga, without जो प्राणायाम, आप कभी भी अच्छे साधक नहीं बन सकते। आप चाहे जितना भी कोशिश कर लें, कोई भी साधक, आप जो लोग अघोरी भी होते हैं, नाथ पंथ में होते हैं, वो भी हठ योग, उनको भी योगा प्राणायाम सब कुछ आता है, लेकिन वो बोलते नहीं है। उनको आता है, उनका गुरु उनको कुछ ना कुछ क्रिया दिए होंगे, ऐसे नहीं बनते। उनको कम से कम दस मिनट का भी उनको मुद्रा उनको पास रहेगा, कोई सांस लेने का छोड़ने का, तभी वो करते हैं। कुछ भी करते होंगे, नहीं तो वो नहीं बन सकते। तो इसलिए आप साधना कैसे कर, करें मतलब साधना आपको इसी तरह से करना है। साधना करने से पहले आपको कुछ महीने तक आपको शुद्ध शुद्ध चित्त में शाकाहार भोजन करके थोड़ा आप अगर करते हैं, ऐसा मैं नहीं बोलूँगा कि क्या करते हैं क्या नहीं, शाकाहारी भोजन अगर कर रहे हैं तो आप अच्छी तरह से आप साधना को आगे बढ़ाइए। आप थोड़ा योगा प्राणायाम मेडिटेशन कीजिए। मेडिटेशन करने के बाद धीरे धीरे आपका भक्ति जागृत होगा। भक्ति जागृत होने का आप जब चित्त मन सब शांति होगा तो आप धीरे धीरे साधना करेंगे। फिर आगे मैं एक वीडियो में बताऊँ कि साधना अक्सर फेलियर क्यों हो जाता है, साधना सफल क्यों नहीं होता, ठीक है ना। तो ये वीडियो को अगर आपको अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, वीडियो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो पर कमेंट्स कीजिए, ठीक है। भगवान आपको खुश रखे। जय शंकर।